गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे और इस प्रैक्टिस सेट में कुछ क्वेश्चंस बहुत मज़ेदार आप लोगों के लिए मैंने बना रखे हैं, इसलिए बहुत ध्यान से इस वीडियो को आप लोग देखिए। उसी के साथ साथ जावा की playlist को सब लोग एक्सेस कर लेना। मैं वीडियो नंबर देख के प्रोग्राम फाइल बना लेता हूँ। सिक्सटीएथ वीडियो है हमारा ये, और I hope कि आप लोगों ने ये सारे वीडियोस लाइन से सीरियल से देखे हैं। सो गाइस यहाँ पर इंटेलिजे आइडिया खुल चुका है और मैं यहाँ पर जल्दी से एक नई फाइल बनाऊंगा जिसका नाम मैं रखूंगा C W H underscore sixty chapter eleven practice set dot Java. इसी में मैं एक मेन मेथड बनाने वाला हूँ और यहीं पे मैं सारे के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करूँगा। सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़ें तो आप लोग देखो लिख कर आ रहा है create an abstract class pen, जिसमें राइट और रिफिल मेथड हो एज एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एब्स्ट्रैक्ट क्लास पेन और इसमें होने चाहिए कुछ एब्स्ट्रैक्ट मेथड, और उन एब्स्ट्रैक्ट मेथड का नाम है राइट, एक तो ये हो जाएगा और उसी के साथ साथ एक हो जाएगा वॉइड रिफिल, ठीक है। और आपको इनको एब्स्ट्रैक्ट बनाना होगा। तो मैंने इसको एब्स्ट्रैक्ट बनाया, इसको एब्स्ट्रैक्ट बनाया। मैंने आप लोगों को ये सब चीज़ें एब्स्ट्रैक्ट क्लास वाले वीडियो में बता रखी थी और वो हमारा फिफ्टी थर्ड वीडियो था और हमने काफ़ी abstract classes वहाँ पर बनाई थी। यहाँ पर हम लोगों ने ये, अ, पेन abstract क्लास बनाई है जिसमें राइट और refill method as demanded by the question डाल दिया, ठीक है। इसके बाद use the pen class from question one to create a concrete class fountain pen, जिसमें एक चेंज निब मेथड भी होगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा class fountain pen, fountain pen जो कि एक्सटेंड कर रही है पेन को, और एक बार ये पेन को एक्सटेंड कर रही है तो मुझे एक तो राइट मेथड यहाँ पर डालना पड़ेगा और उसी के साथ साथ मुझे क्या डालना पड़ेगा, मुझे यहाँ पर डालना पड़ेगा रिफिल मेथड, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने राइट और रिफिल ये दोनों मेथड्स यहाँ पर डाल दिए हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पर अभी के लिए system dot out dot refill लिख दूंगा और यहाँ पर system dot out dot, print L N write लिख दूंगा। अब क्योंकि मैंने ये दोनों मेथड्स इंप्लीमेंट कर दिए हैं, ये क्लास जो है मुझे कुछ भी एरर नहीं दे रही है। अगर मैं इन दोनों में से कोई भी एक मेथड इंप्लीमेंट ना करूं तो ये मुझसे बोलेगी भाई यहाँ तो इसको एब्स्ट्रैक्ट डिक्लेयर करो इस क्लास को, या एब्स्ट्रैक्ट मेथड पेन को जो है इंप्लीमेंट करो, यानी कि उसकी डेफिनेशन को लिखो। ये बात मैंने आप लोगों को पिछले वीडियोस में डिटेल में बता रखी थी, but since this is a practice तो हम लोग इसको जल्दी से वापस से कर लेते हैं। एट द सेम टाइम मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं करूँगा। तो ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो चुका है। हमने राइट और रिफिल मेथड डाल के एक और हमें मेथड डालना था जिसका नाम है, अ, चेंज निब, और चेंज निब यहाँ पर हम लोग रखेंगे और हम लिखेंगे यहाँ पर चेंजिंग द निब, ठीक है।
आप लोग इसका जो है एक ऑब्जेक्ट भी बना सकते हो, fountain pen, pen is equal to new fountain pen, ठीक है। और आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो पेन डॉट चेंज निप, और इसको अगर मैं आप लोगों को रन करके दिखाऊं तो बिल्कुल अच्छी तरह से रन हो जाएगा। ये बात आप भी समझते हो कि कैसे ये चीज़ें काम कर रही हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा सॉल्व हो चुका है। हमने एक abstract क्लास बनाई, राइट और रिफिल डाली, उसके बाद हमने पेन क्लास बनाई क्वेश्चन वन से, और एक कॉन्क्रीट क्लास बनाई फाउंटेन पेन, जिसमें कि एक चेंज नेम मेथड भी था। थोड़ा सा तेज़ जा रहा है वीडियो, मुझे पता है, एंड द रीज़न इज़ कि मैंने पहले ये सारी चीज़ें करा दी हैं। और यहाँ पर आप लोग देखो दो क्वेश्चन मैंने सॉल्व कर दिए हैं। और तीसरा क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है कि एक मंकी क्लास आपको बनानी है जिसमें जंप और बाइट मेथड्स हैं। एक मेथड बनाना है जंप, एक मेथड आप लोगों को बनाना है बाइट। जंप और बाइट मेथड्स को बनाने के बाद आपको एक ह्यूमन क्लास बनानी है जो इनहेरिट करेगी इस मंकी क्लास से और इम्प्लीमेंट करेगी एक बेसिक एनिमल इंटरफेस को, एक ऐसा इंटरफेस जिसमें ईट और स्लीप मेथड्स होंगे। मैंने यहाँ पर जो स्लीप मेथड है उसके जो पैरेंथेसिस हैं वो मैं लगाना भूल गया। बहुत सारे लोग पूछ सकते हैं कि मैंने क्यों नहीं लगाए, मैं लगाना भूल गया, ठीक है। आप इसको लगा लेना, क्योंकि मैंने ईट में लगाया, स्लीप के बाद नहीं लगाया, तो कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए। स्लीप में भी मैं लगाने वाला था बट मैं भूल गया फॉर सम रीज़न, ठीक है। तो ये हम लोग देखेंगे एग्जाम्पल, इसको देख लेते हैं यार एक बार, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर थ्री में हम एक क्लास मंकी बनाएंगे जंप और बाइट मेथड के साथ, और मैं इसको यहीं पे बनाता हूँ मंकी जंप और बाइट मेथड के साथ, वॉइड जंप और वॉइड, और हाँ इसको हम लोग abstract नहीं बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन कह ही नहीं रहा हमसे abstract बनाने को। अगर क्वेश्चन हमको बोलेगा abstract बनाने को तो हम बना लेंगे। अभी तो सिर्फ यही कहा जा रहा है कि यार मंकी क्लास बनाओ जंप और बाइट मेथड के साथ। और बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार मंकी तो बाइट करता ही नहीं है। ये वही लोग होते हैं जो कि 10 मीटर पे अगर एक मंकी को देखते हैं तो दो साल के बच्चे की तरह चिल्लाने लग जाते हैं, ठीक है। तो मंकी अगर बाइट नहीं करता है तो आप उसके मुंह में अपना हाथ दे के देख सकते हैं और फिर इस वीडियो पे वापस आकर मुझे बता सकते हैं कि बाइट करता है कि नहीं करता है, ठीक है, बाइटिंग, ठीक है। तो क्वेश्चन में वापस जाएं तो आप लोग देखो यहाँ पर हमने जंप और बाइट मेथड के साथ मंकी क्लास को बना दिया है। अब हमें एक ह्यूमन क्लास को बनाना है जो इनहेरिट करेगी इस मंकी क्लास को और इम्प्लीमेंट करेगी बेसिक एनिमल इंटरफेस को। सबसे पहले हम लोग एक ह्यूमन क्लास बनाते हैं जो कि इस मंकी क्लास से बनाना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक और क्लास जो कि ह्यूमन है, और मैं यहाँ पर लिखूँगा एक्सटेंड्स मंकी। अभी के लिए मैं सिर्फ मंकी से इसको एक्सटेंड करूँगा और यहाँ पर एक मेथड डाल देता हूँ स्पीक, ठीक है। एक एडिशनल मेथड मैं यहाँ पर स्पीक डाल देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हेलो सर, हेलो सर, ठीक है। और ये लिखने के बाद मैं एक इंटरफेस भी डाल देता हूँ। इंटरफेस में डालता हूँ आ, क्या नाम था, basic animal interface. Basic animal interface हमें बनाना था और हमारे बेसिक एनिमल इंटरफेस में कौन कौन से मेथड्स थे, ईट और स्लीप मेथड्स थे। तो वॉइड ईट, ठीक है, और वॉइड स्लीप, ठीक है, कुछ इस तरह से हम ये दो मेथड्स बना दे रहे हैं। और जिस तरह से हम लोग यहाँ पर interfaces बना रहे थे उसी तरह से यहाँ भी interfaces बना रहे हैं। तो कुछ हम नया यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, ये सिर्फ प्रैक्टिस सेट है, इसलिए मैं ये चीज़ें आप लोगों को दोबारा बता रहा हूँ इस क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट में करके। तो हमने यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट भी करना है। अब मैं एक बार इम्प्लीमेंट्स बेसिक एनिमल लिख दूंगा तो ये कहेगा कि भाई वॉइड ईट और वॉइड स्लीप मेथड्स को भी आप क्या करें, इम्प्लीमेंट करें। तो यहाँ पर देखो पब्लिक वॉइड ईट और पब्लिक वॉइड स्लीप, इसको भी मैं इम्प्लीमेंट करूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पब्लिक वॉइड स्लीप, तो मैं यहाँ पर साउट करके लिख देता हूँ ईटिंग और यहाँ पर लिख देता हूँ साउट करके एक डबल कोट भी लगाना पड़ेगा स्लीपिंग, ठीक है। तो हमने जो है इसको इम्प्लीमेंट कर दिया इंटरफेस को, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग एक चीज़ देखो, मैं इसका एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। उससे पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पर चीज़ों को क्लियर कर देता हूँ कि ये जो है ये क्वेश्चन वन एंड टू है और question one plus question two का आंसर है। और खैर ये तो आप लोग देख ही लोगे यार, ये क्वेश्चन क्वेश्चन का आंसर है, बट मैं बस थोड़ा सा आप लोगों के लिए चीज़ों को क्लियर करना चाहता हूँ। और ये कौन से क्वेश्चन का आंसर है, ये है हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है। मैं यहाँ पर एक ह्यूमन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, human Harry is equal to new human और हैरी डॉट स्लीप, और यहाँ पर इसको रन कर देते हैं। और आप लोग देखो इसको मैं जैसे ही रन करूँगा तो यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि चेंज द निब और स्लीपिंग, ठीक है। चेंज द निब कहाँ से आ रहा है, वो हमारे पहले वाले क्वेश्चन से आ रहा है, ठीक है, उसको इग्नोर करो। आ, ये जो चीज़ है वो स्लीपिंग प्रिंट कर रही है, ठीक है। तो हमने बड़े आराम से इस काम को कर दिया और यहाँ पर हमने बेसिक एनिमल इंटरफेस बनाया, मंकी क्लास बनाई, ह्यूमन क्लास बनाई जो कि मंकी से बनी और जो कि इम्प्लीमेंट करती है बेसिक एनिमल इंटरफेस को। I hope कि यार आप लोगों को सब कुछ समझ में आ रहा है और आप लोग जो है एंजॉय कर रहे हो इस कोर्स को। यहाँ पर देखो हमसे और भी कुछ बोला जा रहा है। चौथा क्वेश्चन अभी देखेंगे, बट पांचवा क्वेश्चन जो है वो थर्ड क्वेश्चन से रिलेटेड है और वो ये कह रहा है कि डेमोन्स्ट्रेट करो polymorphism using monkey class from question three. मैं आप लोगों को इसमें पॉलीमॉर्फिज्म को डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता हूँ, बट उससे पहले मैं यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फोर दिखा देता हूँ क्या है।
क्वेश्चन नंबर फोर है कि आपको एक टेलीफोन क्लास बनाना है जिसमें ये तीन मेथड्स होंगे, रिंग, लिफ्ट और डिस्कनेक्ट, और ये तीनों abstract मेथड्स होने वाले हैं, तो क्लास भी ऑब्वियसली abstract ही होगी, ठीक है। उसके बाद आपको एक और क्लास बनानी है स्मार्ट टेलीफोन, और आपको पॉलीमॉर्फिज्म डेमोन्स्ट्रेट करना है। एक बार मैं आप लोगों को इसमें पॉलीमॉर्फिज्म को डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा दूं, यानी कि मैं एक बार आपको क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करके दिखा दूं, तो आप लोगों के लिए बहुत ईजी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करना और इन दोनों को सॉल्व करना भी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव को मैं सॉल्व करता हूँ, यहाँ पर पॉलीमॉर्फिज्म को डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ, और यहाँ पर आप लोग देखो कि कैसे मैं पॉलीमॉर्फिज्म को डेमोन्स्ट्रेट करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्वेश्चन फाइव, और आप लोग देखो मैं क्या करूँगा। मैं मंकी का तो रेफरेंस बनाऊँगा, ठीक है, एम वन, लेकिन मैं कहूँगा न्यू ह्यूमन। इस बात का क्या मतलब हुआ? तो मैं ये कहूँगा कि भाई ऐसा है कि ये जो ह्यूमन है वो एक मंकी की तरह उसको इस्तेमाल करो, ह्यूमन नहीं है ये, ये मंकी की तरह इस्तेमाल करो। होता है ना कि मान लो किसी ने आपसे कैमरा मांगा और मान लो आपके पास कैमरे सारे ख़त्म हो गए, तो आप क्या करते हो, आप उनको फ़ोन दे देते हो, कहते हो यार ये लो ये फ़ोन से काम चला लो, कैमरा नहीं है। तो जिसको आप देते हो अपना फ़ोन किस लिए देते हो, कैमरे के लिए देते हो। तो आप कैमरे का रेफरेंस से फ़ोन को दे रहे हो। उसी तरह हम ह्यूमन को यहाँ पर दे रहे हैं मंकी के रेफरेंस से। ह्यूमन भी तो एक मंकी ही है, ठीक है, एक मंकी ही है ह्यूमन, ह्यूमन भी पहले मंकी था। खैर इस टॉपिक को ज़्यादा यहाँ पर नहीं खोलने वाले हम, ठीक है। ह्यूमन एक मंकी है और उसको मंकी की तरह यूज़ करो। तो क्या मैं यहाँ पर जो मैंने ह्यूमन क्लास बनाई है, आ, ये जो ह्यूमन क्लास बनाई है स्पीक वाली, तो क्या ये मंकी स्पीक कर सकता है? अब आप कहोगे कि यार ये ऑब्जेक्ट तो ह्यूमन है तो स्पीक कर सकता है, लेकिन नहीं, हमने देखा था, हमने देखा था इस बात को, हमने देखा था चैप्टर 11 में इन सब चीज़ों को कि स्पीक नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने एम वन रेफरेंस से दिया। मैंने तो ये कहा कि भाई ये लो ये मंकी है, आपने एक इंसान भेज दिया का ये मंकी है, तो आप मेरे पास ये नहीं आ सकते बोल के कि यार ये बात नहीं कर रहा है। मैं कहूँ आपने आपको मंकी दिया था, मंकी बात थोड़े ना करता है कोई। तो ऐसे ऐसे इस तरह से आप लोग इन चीज़ों को समझो, ठीक है। अच्छा ये चीज़ तो मैंने यहाँ पर बता दी, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ can not use speak method because the reference is monkey which does not have speak method, ठीक है। एक ऐसा रेफरेंस दिया जिसमें स्पीक मेथड नहीं है, इसलिए आप लोग इसको ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है। तो can not use speak method because the reference is monkey which does not have speak method, ठीक है। तो यहाँ पर monkey M one is equal to new human करके और आप लोगों को मैंने दिखा दिया पॉलीमॉर्फिज्म। अच्छा एक बात और, क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि यार ये बेसिक एनिमल है, ह्यूमन एक बेसिक एनिमल है, और क्या मैं कुछ ऐसा बोल सकता हूँ कि यार एक बेसिक एनिमल ऑब्जेक्ट बना लो बी, और या फिर एक काम करता हूँ, यहाँ पर लविश लिख देता हूँ। एक बेसिक एनिमल लविश है जो कि न्यू ह्यूमन है, ठीक है। क्या लविश स्पीक कर सकता है? नहीं करेगा, क्योंकि उसको हमने दिया है एक बेसिक एनिमल रेफरेंस। हमने कहा है कि लविश एक बेसिक एनिमल है, ये लो ये लविश रहा, इसको बेसिक एनिमल के तौर पे इस्तेमाल करो। तो बेसिक एनिमल तो सिर्फ ईट और स्लीप कर सकता है, तो लविश सिर्फ खाता है और सोता है, ये बात नहीं करता है। तो अगर आप यहाँ पर स्पीक लिखोगे, नहीं ये गलत है। अगर आप यहाँ पर लिखोगे ईट या फिर आप यहाँ पर लिखोगे स्लीप तो ये काम करेगा, ये काम नहीं करेगा। और उसी तरह जो मंकी के मेथड्स हैं वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, एम वन डॉट, और यहाँ पर मंकी में कौन कौन से मेथड्स हैं मैं देख रहा हूँ, जंप और बाइट है। तो आप जंप करा सकते हो मंकी को, आप बाइट करा सकते हो मंकी को, लेकिन आप स्पीक नहीं करा सकते, क्योंकि हाँ ये ऑब्जेक्ट तो ह्यूमन का है, लेकिन आपने क्या कहकर दिया ये ऑब्जेक्ट, आपने कहा है कि ये एक मंकी है, और एक बार आपने कह दिया ये एक मंकी है तो वो बोल नहीं सकता फिर, चाहे वो ह्यूमन ही क्यों ना हो, समझ लो। आपने भेजा तो ह्यूमन, लेकिन आपने कहा ये लो ये मंकी है, इसको ले जाओ, ठीक है। तो जो लेने वाला है उसने तो मंकी मांगा था ना, उसको तो मंकी मिला, तो वो ये नहीं बोल सकता कि यार ये बोल नहीं रहा है भाई, उससे बोला जाएगा आपने मंकी मांगा था, अब आप कह रहे हो कि ये बोल नहीं रहा है, आप दिखा दो कौन सा मंकी बात करता है, कोई मंकी बात नहीं करता, चटर चटर करता है, बात तो नहीं करता ना। तो यहाँ पर ये जो है सिर्फ याद करने का तरीका नहीं है, ये एक्चुअल लॉजिक है कि यार क्यों हम लोग पॉलीमॉर्फिज्म को इस्तेमाल करते हैं। जब आप एंड्रॉइड ऐप्स वगैरह या जावा की वेब ऐप्स बनाएंगे, जावा को रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल करेंगे, तब वहाँ पर आप लोगों को पता चलेगा कि ये जो पॉलीमॉर्फिज्म की टेक्निक्स हैं, ये जो सारे काम हम लोग करते हैं वो कैसे सहायक होते हैं, कैसे आप लोग इसको जो है एक्चुअली लॉजिकली अपने रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स में अप्लाई कर सकते हो। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया। अब जहाँ बात रही क्वेश्चन नंबर फोर की, जिसमें आपको टेलीफोन बनाना है इन मेथड्स के साथ और स्मार्ट टेलीफोन बनाना है और आपको फिर एक इंटरफेस बनाना है टीवी रिमोट। खैर ये क्वेश्चन का इस क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है। एक इंटरफेस को मैंने आप लोगों को इनहेरिटेंस करने के लिए प्रैक्टिस दी है, करना इसको और इम्प्लीमेंट भी कराना इस इंटरफेस को। और सेवन्थ क्वेश्चन भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, क्योंकि यार मैं इसको रिपीटेडली करा चुका हूँ, तो जस्ट फॉर सेविंग टाइम मैं यहाँ पर इस क्वेश्चन को नहीं कराऊंगा सॉल्व दोबारा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें रिपीट हो जाएंगी। मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें प्रॉब्लम आएगी, और अगर आ रही है आपको प्रॉब्लम तो उसका रीज़न सिर्फ ये हो सकता है कि आपने मेरा इंटरफेस वाला चैप्टर इलेवन के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं। अगर आपने देखे हैं तो वहाँ पर हमने बहुत सिमिलर चीज़ें कर रखी हैं। ये प्रैक्टिस सेट आपकी प्रैक्टिस के लिए है, आप लोग को इसको सॉल्व करना ही करना है। ऐसा नहीं कि मैंने स्किप किया तो आपको भी स्किप करना, आपको सॉल्व करना है, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को ये कोर्स अच्छा लग रहा होगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.